यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है एक सो सोलवा दिन सही संबंध पूर्वी मलेशिया में हुए एक अलफा कॉन्फरेंस में पूरे एशिया के लोग आये थे बहुत से लोगों का सताव हुआ था उनके विश्वास के कारण एक व्यक्ती ने मुझे बताया कि उसके पिता को 6 साल की सजा हुई थे सिर्फ इसलिए कि वह एक मसीही पास्टर थे उसे भी एक साल की सजा हुई थे 19 वर्ष की उम्र में क्योंकि वह अपने पिता के पक्ष में बोल रहे थे यह एक भयानक अन्याय है जब निर्दोशों पर दोश लगाया जाता है और बंदिग्रह में डाल दिया जाता है और भी बुरा होता है जब उन्हें मौत की सजा दी जाती है आज के नए नियम के लेखांच में हम मानवी ये इतिहास में सबसे बड़े अन्याय के विशह में पढ़ेंगे इशु पूरी तरह से निर्दोश थे वह एक सत्यनिष्ट मनुश थे फिर भी क्रूस पर चड़ाये जाने के द्वारा उन्हें मृत्यु दंड दिया गया प्रेरीट पत्रस इस तरह से इसे समझाते हैं इसलिए कि मसी ने भी अर्थाद दुष्टों के लिए सत्यनिष्ट ने पापों के कारण एक बार दुख उठाया ताकि हमें परमेश्वर के पास पहुँचाएं पहला पत्रस तीन का अठारा शब्द सत्यनिष्ट अकसर स्वयम सत्यनिष्ट से जुड़ा है और लगभग निंदा का एक शब्द बन गया है किन्तु बाइबल में सत्यनिष्था एक अद्भुद शब्द है यह संपूर्ण बाइबल के विशय में हमारी समझ के लिए भी बहुत महतुपूर्ण है सत्यनिष्था सही संबंदों के विशय में है परमेश्वर के साथ सही संबंद और दूसरों के साथ सही संबंद नई नियम में हम समझते हैं कि यह सत्यनिष्ठा केवल इश्यू मसी में विश्वास के द्वारा संभव है रूमियों 3 का 21 से 4 के 25 तक नितिवचन 10 का 21 से 30 तक सत्यनिष्ठ की आशिशें नितिवचन की पुस्तक मूर्ख के जीवन और बुधिमान के जीवन के बीच अंतर को स्पष्ट करती है यह सत्यनिष्ठ के जीवन और दुष्ट के जीवन के बीच भी अंतर स्पष्ट करती है यहां पर हम कुछ आशिशों को देखते हैं जो सत्यनिष्ट को दी गई है सत्यनिष्ट के वचनों से बहुतों का पालन पोशन होता है हम अकेले सत्यनिष्ट नहीं बन सकते हैं सत्यनिष्ट हमारे संबंद के विशय में है यह दूसरों को आशीश देने के विशय में हैं आज अपने वचनों से आप किसका पालन पोशन भोजन देना, मार्गदर्शित करना, उच्साहित करना कर सकते हैं नमबर दो, बुध्धी में आनन मनाएं जिनके पास अंतर ज्यान है, वह बुध्धी में आनन मनाते हैं परमेश्वर के साथ एक संबंद के कारण, एक वस्तु आती है वह है ज्यान और बुध्धी के लिए एक भूक आज बुध्धी को मांगें, परमेश्वर आपको बुध्धी देने का वायदा करते हैं जब आप मांगते हैं, याकूब एक का पांच सत्यनिष्ट की इच्छा पूरी होगी, नीतिवचन दसका चौबिस परमेश्वर की आत्मा आपकी इच्छा को उनकी इच्छा के साथ बदलना शुरू करते हैं फिलिपियों 2 का 13 और जैसे ही यह उनकी इच्छा के साथ मिल जाता है, वैसे ही परमेश्वर आपको आपके हृदय की इच्छाओं को देने का वायदा करते हैं बजन सहीता 37 का 4 नमबर 4 आनंद का विधान सत्यनिष्ट को आशा रखने में आनंद आता है सत्यनिष्ट सर्वदा स्थिर रहता है परमेश्वर का भाय मानने से आयू बढ़ती है और सत्यनिष्ट हमेशा अटल रहेगा सही संबंद महान आनंद के श्रोथ है इश्व के साथ एक संबंद में आपका आनंद पूरा होता है यहना 15 का ग्यारा आपका विधान है अनंद आनंद परमेश्वर मैं आपकी बुद्धी के लिए प्रार्थना करता हूँ कि आप मेरे मुह पर नियंतरन रखें ताकि आपके वचनों का इस्तेमाल दूसरों का पालन पोश्चन करने में और उन्हें मार्गदर्शित करने में हो सके यह लेखांच हम सभी को आशाप्रदान करता है हम एक अपराधी के उधारन से देखते हैं जिसे ईश्व के साथ मृत्यू दंड की आग्या हुई थी कि जिस शन आप अपने पाप को मान लेते हैं और ईश्व की और मुड़ते हैं तब आप पूर्ण शमा को ग्रहन करते हैं और परमेश्वर के साथ एक सही संबंद में आ जाते हैं इस उपहार को कमाने के लिए इस आदमी ने कुछ भी नहीं किया उसके पास बप्तिस्मा लेने का अवसर भी नहीं था फिर भी तुरंत ही इस अपराधी ने वायदे को ग्रहन किया कि उसी दिन वह ईश्व के साथ स्वर्ग में होगा यह कैसे संभव है? नमबर एक ईश्व की सत्यनिष्ठा क्या कोई ऐसा व्यक्ती है जिसने आपको चोट पहुंचाई है और आपको उसे आज शमा करना चाहिए इश्व अपने शत्रों से प्रेम करने के स्थर को बहुत उचा रखते हैं हमारे आलोचक जो निंदा करते हैं और हम पर हसते हैं हमारे चरित्री की परिक्षा यह है कि जब हम कष्ट उठाते हैं और दर्द में होते हैं तब हमारी प्रतिक्रिया क्या होती है इश्व जैसे ही क्रूस पर उनका सताव होता है तब वह अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करते हैं पिता उन्हें शमा करें क्योंकि वे नहीं जानते हैं कि वे क्या कर रहे हैं इश्यू पिता के साथ एक सही संबंद में जी रहे थे। लुका के सुसमाचार में दर्ज उनके अंतिमवचन है। पिता आपके हाथों में मैं अपनी आत्मा सौपता हूँ। यहां तक की रोमी सुबेदार ने यहां देखकर की यहां हुआ है परमेश्वर की स्तुति की और क कहा सच में यहां एक सत्यनिष्ट व्यक्ति था। नमबर दो हम सभी की दुष्टता। इश्यू की सत्यनिष्ठा उन लोगों से अलग थी जो खड़े होकर देख रहे थे। शांसक जो इश्यू पर हस रहे थे। सैनिक जो उनका ठठा उड़ा रहे थे और जो लोग न्याय नुसार दंड पा रहे थे क्योंकि वे अपने कामों का ठीक फल पा रहे थे। उनमें से एक ने इश्यू का अपमान किया, दूसरे ने अपने साती अफरादी को डाटा और इश्यू की और फिरकर उसने अपने पाप को माना। हम तो न्याय नुसार दंड पा रहे हैं क्यों क्योंकि हम अपने कामों का ठीक फल पा रहे हैं और इशु की सत्यनिष्ठा इस मनिष्य ने कुछ भी गलत नहीं किया है तब उसने कहा इशु जब तुम अपने राज्य में जाओगे तब मेरी सुधी लेना इशु ने उसे उत्तर दिया मैं तुझ से सच कहता हूं कि आज ही तु मेरे साथ स्वर्ग लोक में होगा नमबर तीन दुष्टों के लिए सत्यनिष्ठ मारा गया यह लेखांच व्यंग से भरा हुआ है जैसे ही शासक इशु पर हस रहे थे कहते हुए इसने दूसरों को बचाया यदि यह परमेश्वर का मसीहा है और उसका चुना हुआ है तो खुद अपने आपको बचा ले सैनिक ठठा कर रहे थे यदि तू यहुदियों का राजा है तो अपने आपको बचा ले एक अपराधी उसे पुकारता है क्या तू मसी नहीं तो फिर अपने आपको और हमें बचा वास्तों में वह उन लोगों को और हमें बचाने के मंदिर का पर्दा दो भागों में फंट गया, लुका 23 का 45. यह बताते हुए कि ईशु की मृत्यू के द्वारा परमेश्वर की उपस्तिती में अब सभी का जाना संभव हुआ है. ईशु ने इसे आपके लिए और मेरे लिए संभव बनाया कि परमेश्वर के साथ एक सही संभ दो अपराधियों के बीच के अंतर और इशु के प्रती उनकी प्रतिक्रिया के बीच के अंतर में लुका हमारे सामने वह निर्णे रखते हैं जो हम सभी को लेने की आविशक्ता है. आप इशु को नकार सकते हैं जैसा कि उसमें से एक ने किया, या आप उनमें अपना विश्वास रख सकते हैं जैसा कि दूसरे व्यक्ति ने किया जब उसने इशू की और मुढ कर कहा इशू मुझे याद रखना लेकिन बहुतों ने उस समय इशू को नकारा तब भी दूसरों ने उन पर विश्वास किया उधारन के लिए अरिमतियां का यूसुफ सज्जन और सत्यनिष्ट पूरुष्ट था वह इशू में विश्वास करता था वह महासभा के निर्णे से प्रसन नहीं था और परमेश्वर के राजिका इंतजार कर रहा था और उसने इशू के लिए सम्मान पूर्वक दफनाने की विधी का इंतजाम किया जो महिलाएं इशू के साथ आई थी उन्होंने भी इशू में विश्वास किया वह यूसूफ के पीछे पीछे गई और कब्र को देखा और कैसे उनके शरीर को लिटाया गया था यह देखा तब वे घर गए और मसाले और इत्र तयार किये लेकिन आग्या का पालन करते हुए उन्होंने सब्द के दिन यदि आप कभी परमेश्वर के प्रेम को कमाने का बोज महसूस करते हैं तो आप इस लेखांच के द्वारा शांती पा सकते हैं कि परमेश्वर आप से अधिक प्रेम करें इसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते हैं और परमेश्वर आप से कम प्रेम करें इसके लिए भी आप कुछ नहीं कर सकते हैं धनिवाद परमेश्वर क्योंकि विश्वास के द्वारा आप मुझे सत्यनिष्ठा का उपभार देते हैं और परमेश्वर के साथ मुझे एक सही संबंद में रखते हैं पुरानानियम यहोशु 9 का 16 से 10 के 43 तक विश्वास के द्वारा सत्यनिष्ठ यहोशु के लिए डरने के बहुत से कारण थे लेकिन परमेश्वर ने यहोशु से कहा जैसा कि वह आज आप से और मुझे से कहते हैं डरो मत, निराश मत हो मजबूत और साहसी बनो यहोशलेम के राजा का नाम अदोनी सेदेख था सेदेख का अर्थ है सत्यनिष्ठ किन्तु सारी संभावना में वह सत्यनिष्ठ से दूर था यह सामान्य बात थी कि उस समय कनान में रहने वाले लोग सभी प्रकार के बालकों की बली और दूसरे बुरे अभ्यासों में शामिल थे दूसरी और यहोशु परमेश्वर के साथ एक सही संभन्द में जी रहा था नया नियम इसे सपष्ट करता है कि यहोशु की सत्यनिष्ठ अबराहाम और पुराने नियम के दूसरे लोगों की तरह विश्वास के द्वारा आई थे रोमियों 3 का 21 से 4 के 25 यहोशु विश्वास का मनुश्य था इबरानियों 11 का 30 इश्व की मृत्यू का परिणाम केवल उनके बाद जीने वालों तक सिमित नहीं था इश्व की मृत्यू ने उन लोगों को भी प्रभावित किया जो उन से पहले जीवित थे इश्व ने अबराहाम मूसा और यहोशु के लिए अपनी जान दी वह क्रूस पर अपराधी के लिए मर गए वह मेरे लिए मरे वह आप के लिए मरे हम सत्यनिष्ट बना दिये गए हैं परमेश्वर की वह सत्यनिष्ठा जो इश्व मसी पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वालों के लिए है रोमियो 3 का बाईस परमेश्वर आपका धनिवाद क्योंकि आपने जान दी सत्यनिष्ट ने दुष्टों के लिए मेरे सहायता की जिये कि आज आपके साथ एक सही जीवन जी सकों और दूसरों के साथ एक सही जीवन जी सकों लुका 23, 55 और 56 महिलाएं इमांदार बहुत दुर और प्रायोगिक थी उन्होंने पता लगाया कि इश्व के शरीर को कहा रखा गया था और उन्होंने जाकर व किया जो व कर सकती थी उन्होंने आर्थिक रूप से और प्रायोगिक रूप से इश्व के जीवन काल में उनकी सहायता की थी और वे अंत तक उनकी देखबाल करने वाले थे आज का वच्चन तब उसने कहा हे इश्व जब तो अपने राज्य में आए तो मेरी सुधी लेना लुका, तेईज का बयान